मुझे जाने क्यों तेरी याद आई, मैं उठा और चल दिया।
Hello everyone, welcome to Techpur Info. This is Sanjay Chaudhary. Today I will discuss about Chitkara University. इस यूनिवर्सिटी के बारे में मैं बीटेक कोर्स को लेकर के डिस्कशन करूंगा। ओवरऑल इस वीडियो में क्या क्या पॉइंट डिस्कस होगा वो मैं आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। सबसे पहले मैं डिस्कस करूंगा अबाउट कॉलेज, सेकंड होगा आपका हाँ फैसिलिटीज के बारे में। After that we will discuss about the admission process. Next होगा हमारा फीस स्ट्रक्चर कितना है, सारे ब्रांचेज की हॉस्टल फीस कितनी है, मेस फीस कितनी है, and after that I will discuss about the placement कि प्लेसमेंट कितना जा रहा है इनके दोनों दोनों कैंपस में। ठीक है, तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम कॉलेज के बारे में डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा थोड़ा कि chitkara university एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है जो कि पंजाब के राजपुरा में स्थित है। इसका पहला कैंपस एंड सेकंड जो है इसका हिमाचल में भी कैंपस अवेलेबल है, राइट। chitkara university जो है पहले इसको Chitkara institute of engineering and technology के नाम से जाना जाता था और दो हज़ार दो में ही स्टेब्लिश हुआ था, लेकिन दो हज़ार दस में ये एक यूनिवर्सिटी बन गई, राइट। कैंपस एरिया की बात करूं तो पचास एकड़ में इसका कैंपस एरिया फैला हुआ है। chitkara university जो है बीटेक कोर्स जो है दो हज़ार दो में ही स्टार्ट किया था, क्योंकि तभी ये शुरू हुआ था एज ए इंजीनियरिंग कॉलेज, तो बीटेक तो कंपलसरी है ही। एंड लगभग पंद्रह सौ से ऊपर रिक्रूटर्स अभी तक पूरे कैंपस में विजिट कर चुके हैं। एवरी ईयर लगभग आते हैं, बहुत सारे कंपनीज आती हैं क्योंकि एक अच्छा यूनिवर्सिटी माना जाता है। तीन सौ प्लस इंटरनेशनल पार्टनर्स है यूनिवर्सिटी के साथ में, एंड इसको डायमंड बैंड मिला हुआ है with A plus grade by our world institutional ranking.
ये क्या होती है ये आप गूगल करिएगा और समझिएगा कि R world institutional ranking system क्या होती है, क्योंकि एक्सप्लेन करूंगा this video will be very long. और ये रहे chancellor and pro chancellor. And now talk about N I R F ranking. तो एन आर एफ रैंकिंग में इंजीनियरिंग कॉलेज में एक सौ तेरह पोजीशंस हैं, आर्किटेक्चर में ट्वेल्व ट्वेंटी टू है एंड फार्मेसी में बीस है, राइट। एंड फैसिलिटीज की बात करूं तो काफी अच्छा एंड ग्रीन कैंपस मिल जाएगा, ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी आपको मिल जाती है। इसके अलावा मल्टीपर्पज ऑडिटोरियम आपको मिल जाएगा, इसके अलावा लेबोरेटरी मिल जाएगी आपको, कंप्यूटिंग फैसिलिटीज भी मिल जाती है। सारे इनके जो कंप्यूटर्स हैं आपको मैक्सिमम जो है मैक मिलेंगे, तो ये एक प्लस पॉइंट है। इसके अलावा लाइब्रेरी की फैसिलिटी मिलती है, स्क्रीन पे आप देख सकते हैं काफ़ी ही अच्छा ये लाइब्रेरी बना रखे हैं। After that if you talk about next facility that is cafeteria, तो काफ़ी अच्छा कैफेटेरिया है, आपको कैंपस के अंदर बैंक एंड ए टी एम भी मिल जाएंगे। स्कॉलरशिप की भी सुविधा अवेलेबल है इस कॉलेज में, तो you can get scholarship also. And medical facilities आपको टाइम टू टाइम दी जाती है, आंख चेक करवाइए, दांत चेक करवाइए, ब्लड टेस्ट होते हैं, सब चीजें होती हैं। एंड अगर एनी कंडीशंस आपको कोई दिक्कत आती है, ठीक है, तो उसके लिए भी आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं कॉलेज में, क्योंकि वहां पर ये फैसिलिटी दी जाती है। अगर मैं स्पोर्ट की बात करूं तो आपको सारे गेम्स यहाँ मिल जाएंगे, चाहे वो टेबल टेनिस हो गया, चाहे आपका ये वॉलीबॉल हो गया, ये सारे आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा हॉस्टल फैसिलिटीज की बात करें तो आपको हॉस्टल मिलेगा, टू एकोमोडेशंस मिल जाएगा, थ्री एकोमोडेशन मिल जाएगा। कुछ इस तरह से आपको दिख रहा है स्क्रीन पे, ये थ्री एकोमोडेशन से है, यानी कि तीन लोग एक साथ रह सकते हैं। जिम आप देख रहे हैं, ये लोग जो बिठाए गए स्क्रीन पे, ये तो फोटो क्लिक करवाने के लिए बिठाया गया है, बट हाँ जिम अवेलेबल है। एंड वाईफाई की फैसिलिटी आपको मिलेगी पूरे कैंपस में, अच्छा है। इसके अलावा ए सी क्लास रूम्स भी मिल जाती है आपको, because this is a private university, तो अच्छी खासी आपको सिक्योरिटी की सुविधा मिल जाती है। हर जगह आपको कैमरा मिलेगा, तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है उनके लिए जो लोग थोड़ा सा कपल्स फ्रेंडली कॉलेज चाहते हैं। इसके अलावा प्लेसमेंट एंड गाइडेंस आपको मिलती रहती है, उसके बारे में डिस्कस करते हैं आगे। कल्चरल एक्टिविटीज मिल जाती हैं, कल्चरल एक्टिविटी बहुत सारे हैं, मैं आगे डिस्कस कर रहा हूं वन बाय वन, एंड कुछ क्लिप्स भी लगा दूंगा। इनका कोलैबोरेशंस भी है, किसके साथ है? पहला है A W S Amazon web server के साथ for cloud computing for BTech computer science and engineering branch. Second है इनका game designing and augmented reality and virtual reality से संबंधित भी चीजें हैं, जो कि इस कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग वाले इसका फायदा लेते हैं। एंड ए आर ए आई यानी कि automotive research association of India के द्वारा इनका टाई अप है, कोलैबोरेशन है for automobile engineering branch. Last है वर्तुसा, इसके साथ भी इनका कोलैबोरेशन है। ये क्या करता है कि आपको इंडस्ट्री रेडी बना देता है, यानी कि अगर जो भी इंडस्ट्री को जरूरत है एक कंप्यूटर साइंस ग्रेजुएट को कि सपोज करिए एक डिमांड है फुल स्टैक डेवलपर की, तो फुल स्टैक डेवलपर आपको बना के भेजेगा, उसके लिए कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस भी लेते हैं ये लोग। एंड अगर आप इंटर्नशिप क्वालिफाई करते तो इंटर्नशिप करवाएंगे, आपको कुछ रुपए भी देंगे ये लोग। तो अलग अलग स्कीम्स हैं इसमें। अगर आप इनका वर्टूसा प्रोग्राम ज्वाइन करते हैं तो आपका जो बीटेक प्रोग्राम है अगर आप करना चाहें तो आपको बीटेक प्लस एमटेक एक साथ देते हैं फाइव ईयर में वर्टूसा के द्वारा, क्योंकि वो एक साल इंक्रीज करेंगे एंड आपका उस लेवल की इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करते हैं, उस लेवल का आपको टेक्नोलॉजी सिखाई जाती है कैंपस के अंदर। ऐसी फैसिलिटी यहां पर है, ये मुझे बहुत अच्छी चीज लगी। एडमिशन प्रोसेस क्या होगा अब देखिए, एडमिशन प्रोसेस के लिए सबसे पहले आपको जानना होगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो अगर आपने ट्वेल्थ पास आउट कर लिया है with minimum sixty percent marks and with P C M यानी कि physics chemistry mathematics with your subject, then you can take admission in this college as a BTech student. Eligible हैं आप, राइट। अब ब्रांचेस कितनी हैं, तो ब्रांचेस आपको स्क्रीन पे दिख रही होंगी, टोटल ब्रांचेस आपको दिख रही है सात, ठीक है। आगे हम एक्सप्लेन करेंगे डिटेल में। एडमिशन प्रोसेस के लिए सिंपल है कि आपको जो है जेईई मेंस के थ्रू एडमिशन ले लेंगे, जो आपका रैंक आएगा। इसके अलावा इनकी वेबसाइट पे, इनके कॉलेज में जाकर भी आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ये ऑफ कैंपस भी लेते हैं, डायरेक्ट एडमिशन भी होता है, प्राइवेट कॉलेज है, बट कुछ इंटरनल एग्जाम भी होते हैं, वो आपको देखना पड़ेगा। ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट नहीं होते, वेरी इजी एग्जाम्स होते हैं, तो उस प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। एंड आप जाइए वेबसाइट पे, फॉर्म फिल करिए, सिंपल है। एंड कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे, डॉक्यूमेंट अपलोड करिएगा, उधर से खुद कॉल आपके पास आ जाएगा, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज है, आपको कन्विंस करने की पूरी कोशिश रहेगी कि भैया हमारे यहाँ आओ एंड एडमिशन लो। अब सवाल यह है कि जब एडमिशन करवाने आप जाएंगे तो कुछ डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट्स होती है, वो कौन कौन सी है। सबसे पहले आपको देना होगा अपने टेंथ एंड ट्वेल्थ की मार्कशीट्स एंड सर्टिफिकेट। उसके बाद आपके ग्रेजुएशन की मार्कशीट, अगर आपने ग्रेजुएशन की है, बीटेक के लिए जरूरत नहीं है इसकी। इसके अलावा आपको सी सी यानी कि करेक्टर सर्टिफिकेट देना होगा, rank card of qualifying exam यानी कि अगर आपने जेईई मेंस क्वालिफाई किया तो उसको आपको देना पड़ेगा, एंड आपका एडमिट कार्ड भी लग सकता है, नहीं भी लग सकता है। अगर आपको किसी कास्ट से बिलोंग करते हैं और आपको उसका बेनिफिट चाहिए तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, एंड एक मेडिकल फिटनेस होता है वो भी देना पड़ेगा। ये सारे बहुत कंपलसरी नहीं है, मेन आपका टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट होता है, ठीक है, एंड आपकी एक सी सी होती है। इसके अलावा आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड कुछ तो लेंगे ही वो लोग। नेक्स्ट बात करता हूं एप्लीकेशन फीस कितनी लगेगी। तो एप्लीकेशन फीस यहां पर है ग्यारह सौ रुपए फॉर्म फिल करने का, जो इनकी वेबसाइट पे अवेलेबल है, चाहे आप ऑफलाइन भरे चाहे ऑनलाइन भरे, ग्यारह सौ देना पड़ेगा। एंड एंड इसको आप किसी भी थ्रू पेमेंट कर सकते हैं, ऑनलाइन कर सकते हैं, नेट बैंकिंग कर सकते हैं, एंड इसको आप डिमांड ड्राफ्ट से कर सकते हैं, as you wish you can pay.
रिजर्वेशंस भी हैं इस कॉलेज में कुछ, ठीक है। अगर आप हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करते तो आपके लिए पच्चीस परसेंट रिजर्वेशंस हैं। If you are belonging from Punjab तो आपके लिए पंद्रह परसेंट सीटें रिजर्व हैं। If you are belonging from S C, S T, O B C and physically handicapped तो आपके लिए भी कुछ रिजर्वेशंस हैं। ये उन्होंने मेंशन नहीं कर रखा है, ये अपने अकॉर्डिंग ये चेंज कर पाएंगे, ठीक। अब बीटेक के जितने ब्रांचेज हैं सारे ब्रांचेज की फीस दी गई है, ठीक है। Civil engineering, electrical engineering, fire safety engineering सारे की दी गई है। स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, you can take admission, right. अगर आप इसमें स्क्रीन पे ध्यान से देखेंगे तो फीस काफी ज्यादा है, लेकिन ठीक है, कोई बात नहीं, फीस तो ज्यादा है, इतना भी हाई नहीं है। अगर चार साल में बीटेक कर रहे हैं तो पाँच छह लाख तो नॉर्मल खर्चे होते हैं बीटेक में। हॉस्टल एंड मेस की फीस की बात करें तो थ्री शेयरिंग में चौंतीस हजार लगेगा और फोर शेयरिंग में इकतीस हजार एंड फाइव शेयरिंग में तीस हजार, ठीक है। मेस का क्या हिसाब किताब है, तेरह हजार पर सेमेस्टर का आपका फीस है, ठीक है। मेस का तेरह हजार पर सेमेस्टर। एंड लॉन्ड्री की सुविधा भैया कंपलसरी है, लेना ही पड़ेगा, तीन हजार पर सेमेस्टर देना पड़ेगा। एंड पांच हजार रुपए सिक्योरिटी फीस आपको देनी पड़ेगी। ये कैलकुलेट कर लीजिएगा किस वाले रूम में आपको जाना है, three sharing, two four sharing and five sharing, जिसमें जाना होगा उसके हिसाब से कैलकुलेट करिए and you can take admission according to your necessity. अपनी जरूरत के हिसाब से आप अपने आप को मैनेज करिए, ठीक। एक चीज और होगा कि आपको हॉस्टल में क्या क्या फैसिलिटीज मिलेगी। आपको बेड मिल जाएगा, मैट्रेस मिल जाएगी, अलमीरा मिलेगा, एक टेबल मिलेगा, एक चेयर मिलेगी, इतनी सुविधाएं आपको मिल जाएंगी, राइट। एंड प्लेसमेंट की बात करते हैं, that is most important. तो प्लेसमेंट के लिए अगर आप देखेंगे तो हाईएस्ट जो पैकेज गया है अभी तक का, that is forty L P A, right, चालीस लाख का हाईएस्ट पैकेज प्रोवाइड कर रखा है इन्होंने। एंड एवरेज जो पैकेज है वो आपका लगभग लास्ट ईयर गया था आठ lakh, eight point five one L P A average package, ठीक है। तो प्लेसमेंट परसेंटेज आप देख रहे होंगे ईयर टू ईयर, बट अगर आप overall and average placement percentage निकालेंगे तो लगभग छियासी परसेंट बच्चों का प्लेसमेंट हो जाता है। मास रिक्रूटर्स की बात करें तो ये सारे मास रिक्रूटर्स हैं, स्क्रीन पे आपको दिख रहे होंगे, ठीक है। Now I will talk about cultural fest. तो कल्चरल फेस्ट यहां पर देखेंगे तो पांच कल्चरल फेस्ट दिख रहे हैं। एक थंडर क्यू है, साजे सुर है, नेशनल थिएटर फेस्टिवल्स है, इसके अलावा एक्सप्लोर कल्चरल फेस्ट है, चित्रकारा लिटरेचर फेस्ट है, राइट।
कि वो भी गांव से आई थी और मैं भी गांव से आया था, कि वो भी गांव से आई थी और मैं भी गांव से आया था, और इस रूठे बिगड़े शहर ने लेकिन हमको अपनाया था। और एक छोटे से कमरे को, एक छोटे से कमरे के कोने को किचन बना हम उसमें चाय बनाते थे और फिर फर्श पे गद्दा डालकर हम बाहों में सो जाते थे।
इसके अलावा टेक फेस्ट भी करवाए जाते हैं, ठीक, स्क्रीन पे आपको दिख रहे हैं, ठीक है। एंड अब बात करते हैं नोटेबल एलुमनाइज की। तो अमनदीप सिद्धू जो है यहाँ के एलुमनाई हैं, टेक्निकल प्रोग्राम मैनेजर आपको हैं, दिख जाएंगे एंड गूगल करेंगे तो इनके बारे में पता आप लगा सकते हैं। इसके अलावा कैप्टन तमन्ना भसीन जो है वो की वो भी यहाँ की नोटेबल एलुमनाई रह चुकी हैं, ठीक है। ये रहे दो एलुमनाई। अब आते हैं हम एक कंक्लूजन पे कि आपको एडमिशन यहाँ पर लेना है या नहीं, या चाहिए लेना या नहीं चाहिए। डिसीजन अगर आप नहीं ले पा रहे हैं तो कुछ पॉइंट्स के बेसिस पे मैं आपको बताऊंगा कि लेना है या नहीं लेना है। तो चलिए उस पर भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो मैं यहाँ के निगेटिव एंड प्लस पॉइंट के बारे में डिस्कस करूंगा, जाहिर सी बात है। तो पहला चीज़ है कि यहाँ पर जो डिसिप्लिन है वो बहुत स्ट्रिक्ट है, आपको फॉलो करने ही करने हैं। सेकंड है आपको डेली का डेली यूनिफॉर्म पहन के आना है। लाइक स्कूल जैसे ट्रीट होता था कि स्कूल में हम जा रहे हैं तो आपको यूनिफॉर्म पहनना है, उसी तरह के यहाँ पर यूनिफॉर्म पहनना ही पहनना है, ठीक है। इसके अलावा दोनों कैंपस में, जो दोनों कैंपस है वो सिटी से बहुत दूर है, यानी कि बाहर है, आउटसाइड में, तो सिटी से कनेक्टिविटी बहुत कम है। वैसे आप जा सकते हैं बट ऐसा नहीं है, बट दूर है, तो आप डेली वहां ट्रेवल नहीं करेंगे क्योंकि सिटी से कनेक्टिविटी होती है तो लोग आते जाते हैं आराम से एंड इंजॉय भी करते हैं। इसके अलावा ट्रांसपोर्टेशन की सुविधाओं का बड़ा ही लोचा है, क्योंकि हिमाचल प्रदेश में तो वैसे भी दिक्कत होती है एंड पंजाब में भी दिक्कत है ट्रांसपोर्टेशन की, जहां पर ये कॉलेज है, राइट। सबसे अधिक दिक्कत आपका हिमाचल में है। एंड फिफ्थ पॉइंट है कि ये जो बहुत कॉस्टली है, ट्यूशन फीस, हॉस्टल फीस, सारी चीज़ें थोड़ा सा कॉस्टली पड़ती है मेरे हिसाब से, क्योंकि इतना इन्वेस्ट करना मेरे हिसाब से सही नहीं है। जिस तरह से प्लेसमेंट दे रहे हैं, हाईएस्ट पैकेज दे रहे हैं, तो उतना बहुत ज़्यादा कि ये सस्ता भी नहीं है, बहुत महंगा भी नहीं है, लेकिन हाँ ठीक है, थोड़ा सा मुझे महंगा लगा, थोड़ा सा कॉस्टली लगा, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। एंड ये बहुत सारी चीज़ें फाइन लगाते हैं, आपने लेट आए तब फाइन लगा दिया, आप पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस नहीं पूरा कर रहे हैं तब भी फाइन लगा रहे हैं, बहुत सारे लोचे हैं तो फाइन बहुत सारे लगा देते हैं। कुछ जगह ऐसे हैं कि आपको फाइन देना पड़ेगा, आपको पता भी नहीं चलेगा फाइन कैसे किस चीज़ का है। लास्ट है कि आप जो है हॉस्टल से तभी जा सकते हैं, लीव ले सकते हैं, तो पहले आपको अपने वार्डन से परमिशन लेनी पड़ती है, बहुत लोचा है। ये वहाँ की एक बच्चा है, उसी ने मुझे बताया, मैसेज किया था, ठीक है। एंड आपको अटेंडेंस तो पचहत्तर परसेंट पूरी करनी है, कोई भी एक्सक्यूज नहीं देना होगा। ये रहा ओवरऑल chitkara university के बारे में। आपका क्या ओपिनियन है इस यूनिवर्सिटी के बारे में, please comment out. Thank you.
ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ ਭਾਜੀ। ਮੈਂ ਜਿੱਦਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕਾਲਜ, ਆਪਣੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਯਾਦ ਆ ਗਈ। ਇਹ ਐਨਰਜੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, ਇਹ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਉਮਰ ਹੈ, ਇਹ ਕਦੀ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ। ਸੋ ਇਹਨੂੰ ਦਿਲ ਖੋਲ ਕੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋ, ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰੋ, ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ, ਹਰ ਇੱਕ ਮੋਮੈਂਟ ਨੂੰ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ ਔਰ ਇਹ ਦਿਨ ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਫਿਰ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਆਉਣੇ। ਖੁਸ਼ ਰਹੋ।
ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀ ਐਨਰਜੀ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਇਹ ਜਿੰਨੀਆਂ ਥਕਾਵਟਾਂ ਹੋਈਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਲਾਤੀਆਂ ਤੁਸੀਂ। So thank you so much for having us, Madhu ma'am, Niyati ma'am. ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਔਰ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੇ ਸਾਰੇ, ਔਰ ਇਹ ਟਾਈਮ ਮੁੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਰੱਜ ਕੇ ਇੰਜੋਏ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ, ਪੜ੍ਹਾਈ ਨੂੰ ਵੀ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ ਔਰ ਜਿੰਨੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕੋ ਕਰਿਕੂਲਰ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ।